में खत्म हो जाएगा मात्र पांच मिनट में, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, अगर आपको भी खट्टी ढेकार आती है तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत अच्छा होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको हम इलाज भी बता दिए हैं और साथ में छोटा मोटा घरेलू उपाय भी बता दिए हैं ताकि आप लोग बहुत जल्दी ठीक कर सके। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोग समझ सकें। अधिकांश लोग का यही होता है कि बहुत ज़्यादा जब खाना खा लेती हैं तो खट्टी खट्टी ढेकारें आने लगती हैं कुछ दिन तक। तो यह वीडियो देखने के बाद समझ लीजिए कि पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोग का, ठीक है, यानी चुटकी में ठीक हो जाएगा। तो ये वीडियो आप लोग पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आप लोग समझ सके। और ऐसे ही आप वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियो में आपको समय समय पर हम देते रहेंगे। और दोस्तों कोई भी क्वेश्चन हो प्लीज कमेंट बॉक्स और इंस्टाग्राम पर पूछिएगा, हम आपको मदद जरूर करेंगे। तो आइए जानते हैं खट्टी ढेकार के बारे में। दोस्तों khana khane ke baad dakar aana यह नॉर्मल सी बात है। अगर वही ढेकार अगर बार बार आती है, वैसा ढेकार बल्कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जलती है और एसिड की तरह पूरा बहुत ज़्यादा ढेकार आती है, उसको बर्पिंग्स भी बोलते हैं। दोस्तों यह कब होता है? जब आप गलत खान पान बहुत ज़्यादा करते हैं, इसके वजह से आपको यह हो जाता है। आखिर दोस्तों आप लोग जानते हैं कि यह खट्टी ढेकार आखिर आता क्यों है। देखिए दोस्तों, हम लोग के शरीर में एक एच सी एल होता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, जिसके वजह से हम लोग को खाना पचता है, हम लोग के शरीर में होता है। अगर वही जब नॉर्मल रहता है ना तो हम लोग को बहुत ज़्यादा एसिड नहीं बन पाता है। अगर वो जरूरत से जब ज़्यादा एच सी एल बढ़ जाती है तो वही दोस्तों आती है ढेकार बहुत ज़्यादा आने लगती है, यानी कि बहुत ज़्यादा गैस पेट में बन जाएगा और बहुत ज़्यादा ढेकार आने लगती है, यानी एच सी एल के वजह से आपको ढेकार आने लगती है, वो जब जरूरत से ज़्यादा बढ़ जाती है तब। तो दोस्तों एच सी एल बढ़ने का कारण क्या होता है, यानी कि जब पेट में बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो जाती है इसका मेन कारण क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको लीवर में प्रॉब्लम हो जाए, इसके वजह से भी आपको हो जाएगा। लीवर में आपको प्रॉब्लम हो जाएगा तो खाना सही से नहीं पचेगा। लीवर में क्या प्रॉब्लम होगा, लीवर में सूजन हो जाए या लीवर फैटी हो जाए, ठीक है। अगर लीवर में कोई भी छोटा मोटा भी फॉल्ट हो जा रहा है, लीवर सही से काम नहीं करेगा तो आपका खाना डिपेंडेंट है कि नहीं पचेगा, और नहीं पचेगा तो ढेकार आपको आने लगेगी, ठीक है। तो लीवर की वजह से भी आपको हो जाता है। अगर आपको लीवर भी ठीक है, आप बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग कर ले रहे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा खाना खा ले रहे हैं, एक बार जरूरत से ज़्यादा खा ले रहे हैं, यानी चार रोटी की जगह आप दस रोटी खा ले रहे हैं, इसके वजह से भी आपको खट्टी खट्टी ढेकार आने लगती है अगर नहीं पच रहा है तब। अगर आपको पेट में इन्फेक्शन हो जाता है, इसके वजह से भी आपको हो सकता है। देखिएगा पेट में आपको इन्फेक्शन हो जाएगा तो बहुत तरह आंत पर हमला करने लगेगा बैक्टीरिया, जिसके वजह से आपको खाना सही से नहीं पच पाएगा और क्या होगा कि ढेकारें आपको आने लगेगी। और दोस्तों अगर आप समय से नहीं खाते हैं, इसके वजह से भी आपको क्या होती है, खट्टी ढेकारें आने लगती हैं। मान लीजिए कि अभी भूख लगा है, आप दस बजे खाइएगा, यानी छह बजे भूख लगा, आप दस बजे खाना खाइएगा तो ढेकार आपको अवे करेगा ये, क्योंकि खाना सही से नहीं खा रहे हैं और बहुत ज़्यादा एसिडिटी बन जा रहा है, जिसकी वजह से ढेकारें आने लगती हैं। और दोस्तों टेंशन, जी हाँ, अगर आप टेंशन करते हैं इसके वजह से भी आपको आ सकता है खट्टी ढेकारे। क्यों? क्योंकि देखिए दोस्तों, टेंशन जब करिएगा ना तो आपको खाना अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। खाना जब अच्छा नहीं लगेगा तो खाना खाइएगा नहीं, जब खाना नहीं खाइएगा तो क्या होगा जानते हैं, खाना नहीं पचेगा और गैस बहुत ज़्यादा बनने लगेगी और उल्टी आने लगी और ढेकारे भी आने लगेगी, खट्टे खट्टे ढेकारे आने लगेगी। अगर आप शराब का सेवन करते हैं, सिगरेट का सेवन करते हैं, इसके वजह से भी आपको हो सकता है। क्यों हो सकता है कि शराब सिगरेट जब भी पीजिएगा तो पेट में जाएगा, वो अपना काम स्टार्ट कर देगा, समझ गए। शराब सिगरेट लीवर को भी कमजोर कर देता है, हो सकता है कि लीवर कमजोर करके आपको एसिड बना दे, ठीक है, इसके वजह से भी आपको हो सकता है। शराब सिगरेट मत पीजिएगा लोग, ठीक है। अगर आप लोग बहुत ज़्यादा तेलपक चीज़ खाते हैं, नहीं तेलपक चीज़, मसाला, मार्केट का समोसा, इजा पिज्जा इजा पिज्जा सब खाते हैं, इसके वजह से भी आपको हो सकता है, ठीक है। तो ये सब बिल्कुल आप लोग मत खाइएगा। दोस्तों आपको आपको हम इलाज जो बताने वाले हैं, मात्र आपको पाँच मिनट में अगर खट्टी ढेकार आता होगा तो पाँच मिनट में आपको आराम होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसका हम इलाज क्या है तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको नॉर्मल है, कोई अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, तो उसका मेन हम आपको इलाज बता रहे हैं वह है दोस्तों आपको अरिस्टोजाइम सिरप। जी हाँ, आप लोग ये सिरप ले सकते हैं जो कि पंद्रह एम एल सुबह और पंद्रह एम एल शाम को ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखिएगा, शुगर पेशेंट मत लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें शुगर आता है। अगर शुगर पेशेंट है तो अरिस्टोजाइम के कैप्सूल आता है, उसका आप लोग प्रयोग कर सकते हैं, जो कि स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं, ठीक है। इसको आप सुबह शाम आप प्रयोग कर सकते हैं, यानी खा सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ दोस्तों एक डाइजिंग सिरप आते हैं, यानी जेल बोले चाहे सिरप बोले, ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं यही है, ठीक है। इसको आपको दस एम एल सुबह और दस एम एल शाम को लेना है, खाना खाने के बाद लेना है। और दोस्तों साथ में अगर आपको मान लीजिए कि लीवर के प्रॉब्लम से हो रहा है तो उसके लिए खूब बढ़िया है, जिसका नाम है लिव फिफ्टी टू डी एस, जो कि आपको हर एक वीडियो में हम बताते हैं, क्योंकि आपको हर एक मेडिकल काउंटर पर मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको जो है आप कम से कम एक गोली सुबह और एक गोली शाम को आप खा सकते हैं। आप इतना कर लीजिएगा ना तो आपको ढेकारे खटी खटी आना चुटकी में खत्म हो जाएगा मात्र पाँच मिनट में, ठीक है, यानी कि आराम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग इतना जरूर प्रयोग करिएगा। आइए अब हम लोग जानते हैं कि इसके साथ आपको घरेलू उपाय क्या करना है। तो घरेलू उपाय जरूर अपनाइएगा लोग, ठीक है। पहले घरेलू उपाय अपना कर देखिएगा, इसके बाद अगर जरूरत पड़े तब आप मेडिसिन लीजिएगा। तो दोस्तों घरेलू उपाय क्या करना है, देखिए हींग का भी सेवन कर सकते हैं। दोस्तों हींग जो है ना पेट में गैस नहीं बनने देगा और एसिडिटी बहुत ज्यादा नहीं होने देगा और खटी खटी ढेकार नहीं आने देगा। दोस्तों हींग को करना क्या है कि एक गिलास पानी ले लीजिए, चाहे आधा गिलास पानी ले लीजिए, या गर्म पानी या सुसुम पानी, कोई भी पानी ले लीजिए, ठीक है। और इसमें थोड़ा सा हींग डालकर उसको मिलाकर उसको पी लीजिए। हींग जो है पेट में जाएगा तो एसिडिटी नहीं बनने देगा और प्लस गैस को भी चुटकी में खत्म कर देगा। तो आप लोग हींग का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों सौंफ और मिश्री का भी आप लोग सेवन कर सकते हैं, यह भी बहुत अच्छा काम करता है सौंफ और मिश्री, ठीक है। इसको मिलाकर आप खा लीजिएगा, फाँक लीजिएगा, पेट में गैस कुछ कुछ नहीं बनेगा, एसिडिटी नहीं होगा, पेट नहीं फूलेगा और इसे पर गैस खटे खटे ढेकारे आपको नहीं आने देगा। सौंफ में जो है एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि भोजन को पचाने में बहुत ज्यादा कारगर होता है। तो आप लोग सौंफ और मिश्री का भी सेवन आप लोग दोस्तों कर सकते हैं, इससे बहुत ज्यादा राहत देखने को आपको मिलेगा। और दोस्तों आप इलायची का भी सेवन कर सकते हैं। इलायची जो है बहुत ज़्यादा गैस में भी बहुत ज़्यादा काम करती है। आप खाना खाकर इलायची भी खा सकते हैं, इससे क्या होगा कि आपको पेट में एसिडिटी नहीं बनेगा, गैस नहीं बनेगा। तो दोस्तों आप लोग इलायची का भी सेवन कर सकते हैं। जवाइन का भी आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। जवाइन और काला नमक मिलाकर उसको फक लीजिएगा, इससे भी बहुत ज़्यादा राहत आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसके लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। कोई भी क्वेश्चन हो प्लीज कॉमेंट बॉक्स में पूछेगा, हम आपको मदद जरूर करेंगे। ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर और पर सेलेक्ट जरूर करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।